हेलो दोस्तों, अक्सर मुझे एक कमेंट बार बार आता है 5 EMA पर वीडियो। ये स्ट्रेटजी ऑलरेडी बहुत फेमस है और इस पर ऑलरेडी बहुत सारे लोगों ने वीडियो बना दी है। ये जो स्ट्रेटजी है ये है power of stocks का। जब carnival हुआ था तो उन्होंने ये स्ट्रेटजी पब्लिकली बता दिया था। अब ये स्ट्रेटजी इतना फेमस क्यों है, उसके पीछे रीज़न ये है कि आप एक इंडिकेटर का यूज़ करके investing कर सकते हो, निफ्टी बैंक निफ्टी में ट्रेड कर सकते हो, वो भी इंट्राडे में, और stocks में भी इंट्राडे में ट्रेड कर सकते हो। आपको स्ट्रेटजी स्विच नहीं करनी पड़ेगी। तो सबसे पहले हम investing से स्टार्ट करते हैं कि आप investing कैसे कर सकते हो एक इंडिकेटर का यूज़ करके। तो सबसे पहले हमने जो टाइम फ्रेम लेना है वो लेना है मंथली, ठीक है ना वीकली ना डेली। और जो हमने ये स्टॉक लिया हुआ है, ये जो स्टॉक है ये है बजाज फिनसर्व, और ये जो इंडिकेटर लगाया हुआ है मैंने ये ब्लैक वाला, ये है 5 EMA exponential moving average। अगर आपको ये 5 EMA अच्छे से नहीं दिख रहा है, इसको मैं थोड़ा सा डार्क कर देता हूँ, वन सेकेंड। आई होप अब थोड़ा सा बेटर दिख रहा होगा। अब यहाँ पर आपने क्या करना है, आपने देखना है कि कैंडल कब ये 5 EMA के नीचे आता है, ठीक है। यहाँ पर स्ट्रैटेजी बहुत ही सिंपल है, जब भी कैंडल 5 EMA के नीचे आता है, ठीक है, जब भी कैंडल 5 EMA के नीचे क्लोज होता है तब आपने अलर्ट हो जाना है, ठीक है। तो पहला क्राइटेरिया है कि एक कैंडल सक्सेसफुली 5 EMA के नीचे क्लोज हो। आपको ये देखने की ज़रूरत नहीं है कि जो पिछला वाला ट्रेंड था वो अप ट्रेंड था, साइडवेज में था या डाउन ट्रेंड था, आपने ये सब चीज़ें देखनी नहीं है। आपने बस इतना देखना है कि कब कैंडल 5 EMA के नीचे क्लोज हुआ है। प्रॉपर ऐसा क्लोज कि जो कैंडल का हाई है ना वो 5 EMA को टच ना करे। इधर मैं अगर जूम करता हूँ तो आप देखोगे कि इस कैंडल ने, ये जो ग्रीन वाला कैंडल है ना, ये 5 EMA के नीचे क्लोज हुआ है और इसका जो हाई है, ठीक है, ये इसका जो हाई है ये 5 EMA को टच नहीं कर रहा है। तो आपने ये ध्यान रखना है, फर्स्ट कैंडल 5 EMA के नीचे क्लोज होना चाहिए और कैंडल का जो हाई है वो 5 EMA को टच नहीं होना चाहिए, प्रॉपर इसके नीचे क्लोजिंग होनी चाहिए। जैसे ये रेड और ग्रीन वाला कैंडल है। अब यहाँ पर ये जो बड़ा सा कैंडल देख रहे हो ना रेड वाला, ये 5 EMA को टच कर रहा है, तो आपने इसको इग्नोर करना है। इसको मैं इरेज करता हूँ और अब आपको बताता हूँ कि आपने एंट्री कैसे लेना है, ठीक है। यहाँ पर ये जो ग्रीन वाला कैंडल है, ठीक है, ये 5 EMA के नीचे प्रॉपर क्लोज हुआ है। इसका जो हाई है ना, इधर आपने एक लाइन ड्रॉ कर लेनी है। मैं बहुत गंदा सा लाइन ड्रॉ कर रहा हूँ, वन सेकेंड, एक मैं प्रॉपर लाइन ड्रॉ कर देता हूँ। ये जो ग्रीन वाला कैंडल है इसका आपने इधर एक, इसको मैं कर देता हूँ ब्लैक, इधर आपने इसके हाई पर एक लाइन ड्रॉ कर दिया, इसको मैं थोड़ा सा डार्क कर लेता हूँ। अब आपने क्या करना है, ये जो ग्रीन वाला कैंडल है ना, इसके ऊपर जब भी कोई कैंडल जाता है, जैसे ये ग्रीन वाला कैंडल इस ग्रीन कैंडल के ऊपर जाके क्लोज हो चुका है, ठीक है, आपने इस पर एंट्री लेनी है। अब यहाँ पर जब आप एंट्री लोगे तो आपने ये नहीं देखना है कि इस कैंडल को पहले क्लोज होने देते हैं हम, ऐसा नहीं करना है। जैसे ही कोई कैंडल इसके ऊपर चला जाता है तब आपने एंट्री ले लेना है। यूजुअली हम कैंडल के क्लोजिंग का वेट करते हैं, बट आपको करने की ज़रूरत नहीं है। आपका स्टॉप लॉस क्या होगा, बहुत ही सिंपल है। ये जो फर्स्ट कैंडल है ना, जहाँ पर ये 5 EMA के नीचे क्लोज हुआ था, इसका जो लो है इधर आप अपना स्टॉप लॉस लगाओगे, इधर आप अपना स्टॉप लॉस लगाओगे इसके लो पर। और एंट्री कब लोगे, जब इसका हाई ब्रेक करे कोई कैंडल, हाई ब्रेक करेगा तभी आपने एंट्री लेना है। यहाँ पर मैं आपको कुछ एग्जाम्पल और दे देता हूँ ताकि आपको कन्फ्यूज़न ना हो, राइट। अब यहाँ पर अगेन आप देखोगे कि कब कोई कैंडल 5 EMA के नीचे क्लोज होता है, ओके। इधर एक है और इधर और इधर, बाकी सभी जगहों पर आप देखोगे कैंडल 5 EMA को टच कर रहा है, इसके नीचे क्लोज नहीं हो रहा है, ऑलमोस्ट सभी इसको टच ही कर रहे हैं। तो हमने सिर्फ उन्हीं कैंडल को सिलेक्ट करना है जो इसके नीचे प्रॉपर क्लोजिंग दे, कैंडल का जो हाई है 5 EMA को टच ना करे। तो यहाँ पर मैं इसको इरेज करता हूँ और इसको एक्सप्लेन करता हूँ। अब यहाँ पर आप देखोगे ये एक बड़ा सा रेड कैंडल है जो कि 5 EMA के नीचे क्लोज हो गया है, बट ये जो एरिया है ना इधर 5 EMA को टच कर रहा है, तो हम इसको सेलेक्ट नहीं करेंगे। अब अगला कैंडल आप देखोगे ये रेड वाला कैंडल, ये वाला, ये प्रॉपर 5 EMA के नीचे क्लोज हो चुका है और इसका जो हाई है, ये जो इसका हाई है 5 EMA को टच नहीं कर रहा है। तो आपने क्या करना है, इसका जो हाई है इधर आपने एक लाइन ड्रॉ करना है और इसके लो पर भी आपने एक लाइन ड्रॉ करना है। अब ये जो लो है ये हमारा स्टॉप लॉस की तरह काम करेगा और ये जो ऊपर वाला हाई हमने एक लाइन ड्रॉ करा है, जैसे ही प्राइस, जैसे ही कोई कैंडल इस हाई को ब्रेक करता है आपने एंट्री ले लेना है। ये सेम कैंडल, ये जो अगला ग्रीन कैंडल है इसी ने ही इस लेवल को ब्रेक कर दिया है, ठीक है। आपको इधर बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कैंडल की जरूरत नहीं है कि इधर से ब्रेकआउट हो जाए। अगर माइनस अभी ब्रेक होता है तो आप एंट्री ले लोगे और आपको कंफ्यूज होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है कि ये वाला जो कैंडल ये रेड है, ये वाला ग्रीन है। जैसे ही कोई कैंडल 5 EMA के नीचे क्लोज होता है, हमने सिर्फ उसका क्लोजिंग देखना है, ठीक है। मतलब ये जो कैंडल है 5 EMA को टच ना करे, मैटर नहीं करता कि कैंडल का जो कलर है वो रेड है या फिर ये ग्रीन है। अब यहाँ पर आगे भी सेम ही चीज़ें रिपीट करने वाला हूँ तो मैं एक्सप्लेन नहीं करता क्योंकि फिर वीडियो लंबा हो जाएगा। अब यहाँ पर ना जो मैंने बजाज फिनसर्व को ये सिलेक्ट किया है, इसके पीछे ना रीज़न है, मैं आपको बताता हूँ। लेट्स से सबसे पहले आपने इधर एंट्री ली, ओके, टाइम फ्रेम मंथली का ही है, और आपने क्या किया, आपने जो रिसेंट हाई है इसको कैच कर लिया है। अब यहाँ पर टाइम फ्रेम मंथली का है और लगभग आपको 230% के आसपास का रिटर्न मिल गया है। अब ऐसे ही अगर आप इधर देखोगे, आपने इसके क्लोजिंग पर एंट्री ले ली और मान लेते हैं आपने इधर तक होल्ड किया, हम ये रिसेंट हाई की बात कर लेते हैं, इधर आपको लगभग 280 परसेंट का रिटर्न मिल गया। बट अगर आप बिल्कुल यहाँ तक होल्ड करके रखते हो तो ये लगभग हो जाता है रिटर्न 12000 परसेंट के आसपास। तो ये दिखाने के पीछे रीज़न क्या है, जब आप ये स्ट्रेटजी प्ले कर रहे हो ना तो आपको ज़रूरत नहीं है लार्ज कैप स्टॉक्स में ट्रेड करने की, क्योंकि जैसे अभी ये स्टॉक है ना, ये 12000 परसेंट चला गया है, ओके। तो 12000 परसेंट आज की डेट में कोई लार्ज कैप स्टॉक नहीं जाने वाला है कुछ साल के अंदर। तो आपको कोई ऐसे स्टॉक पकड़ने पड़ेंगे जिनका जो आईपीओ रिसेंट टाइम आया हो। यहाँ पर मैंने बिल्कुल स्टार्टिंग से दिखाया आपको, इसके पीछे यही रीज़न था कि आप मल्टी बैगर्स पकड़ो। अगर आप ऑलरेडी लार्ज कैप स्टॉक में ट्रेड करोगे तो आपको लगता है कि ये बारह हज़ार परसेंट का आपको रिटर्न मिलेगा अगले कुछ सालों में, बहुत बहुत मुश्किल है। वो हार्डली पंद्रह परसेंट भी एनुअली मुश्किल से देते हैं। तो आपको अगर मल्टी बैगर चाहिए ना जो बीस गुना, तीस गुना या पचास गुना हो जाए ना, तो आपको ऐसे स्टॉक देखने पड़ेंगे जिनका रिसेंट में आईपीओ आया हो। और आपको फंडामेंटल देखने की भी बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं है कि स्टॉक का फंडामेंटल कैसा है उसके हिसाब से आप ट्रेड लोगे, ज़रूरत नहीं है। मैं आपको बताता हूँ क्यों। अब यहाँ पर जो सुभाषिस का लॉजिक है वो बड़ा सिंपल है कि आपने इधर टेक्निकल के बेस पे एंट्री ले ली, ओके। अगर स्टॉक अच्छा होगा ना तो ऑटोमेटिकली प्राइस में दिख जाएगा और वो ऊपर जाता रहेगा, और फंडामेंटल उसका अच्छा नहीं होगा तो स्टॉक नहीं जाएगा या फिर नीचे आ जाएगा। तो आप प्राइस को फॉलो करो, फंडामेंटल अच्छा होगा तो ऊपर चला जाएगा प्राइस। आई होप आपको ये investing वाला पार्ट समझ आ गया, ठीक है। अब यहाँ पर आपको मैंने एंट्री, स्टॉक सिलेक्शन सभी चीज़ें बता दी हैं। आपको अभी तक ये नहीं बताया कि आपने टारगेट क्या लेके चलना है। अब यहाँ पर हम इससे लेके चलते हैं। इसका जो स्टॉप लॉस था ये लगभग था लगभग 35 परसेंट के नीचे स्टॉप लॉस था इसका, ठीक है। अब हम इसका ये देखते हैं कि ये कुछ टाइम के अंदर ये कहाँ तक गया है। अगर मैं इधर तक की बात करूँ सिर्फ, यहाँ पर आप देखोगे इधर आपको 250 परसेंट का रिटर्न मिला है और इधर आपका जो स्टॉप लॉस था मान लेते हैं 35 परसेंट का था। अगर आप कैलकुलेट करोगे तो आपको लगभग 6 से लेके 8 गुना तक रिटर्न मिल गया है। मैं गुना की बात कर रहा हूँ, 7 से लेके 8 गुना। ऐसे ही अगर हम थोड़ा आगे देखें, यहाँ पर आपका स्टॉप लॉस बनता है लगभग सोलह, लगभग पंद्रह परसेंट नीचे। और हम रिसेंट हाई की बात करें तो ये गया है लगभग अगेन 250 परसेंट। तो यहाँ पर भी आपने जितना रिस्क लिया उससे आपको 15 गुना ज़्यादा आपको रिटर्न मिल चुका है। तो यहाँ पर सवाल आता है कि आप अपना टारगेट कितना लेके चलोगे और कैसे डिसाइड करोगे कि आपको मतलब 100 परसेंट का रिटर्न लेके चलना है, 200 परसेंट का, या फिर 5 गुना या फिर 10 गुना। वेल, इसका जो आंसर है क्लियर कट नहीं बताया था, ठीक है, उस वीडियो में, तो मैं अपनी तरफ से कुछ ज्ञान नहीं देने वाला हूँ। बट इतना आपको बता सकता हूँ कि ये मंथली टाइम फ्रेम आप यूज़ कर रहे हो ना, तो मतलब आपका जो टारगेट होना चाहिए वो बड़ा ही होना चाहिए। अब आप एग्जैक्टली कैसे डिसाइड करोगे कि आप कितना टारगेट लेके चलोगे? अगर आप किसी भी स्टॉक के अंदर ट्रेड करना चाहते हो ना, तो आप देखो जब भी कोई कैंडल मंथली कैंडल 5 ema के नीचे जाता है तो ऑन एन एवरेज वो कितने गुना ऊपर जाता है। तो एक एवरेज निकालो, मेहनत का काम है, करना पड़ेगा। एक एवरेज निकालो और उसके अकॉर्डिंग आप टारगेट लेके चल सकते हो। हर स्टॉक का थोड़ा अलग होगा, बट आपको एक एवरेज मिल जाएगा कि आपको तीन गुना, पाँच गुना कितने एक्स तक लेके जाना है आपको टारगेट। अब यहाँ पर आप ऐसे देखोगे ना कि इधर सिर्फ आपको ढाई सौ परसेंट का ही रिटर्न मिला है, तो आप बोलोगे सिर्फ ढाई एक्स आपका पैसा हुआ है। आपको ऐसे नहीं देखना, आपका रिस्क कितना लगा है उसके अकॉर्डिंग आपने देखना है कि आपका पैसा कितना बना है। इसके मैं दो पार्ट रखने वाला हूँ। फर्स्ट पार्ट आपको समझा दिया investing कैसे कर सकते हो। जो सेकंड पार्ट है कि आप स्टॉक्स में और निफ्टी बैंक निफ्टी में कैसे ट्रेड कर सकते हो इंट्राडे में। वो जो सेकंड पार्ट है वो मैं कल अपलोड करूंगा। अगर आप इस वीडियो को फ्यूचर में देख रहे हो तो आई बटन पर आपको लिंक दिख रहा होगा, आप उस पर क्लिक करके देख सकते हो, या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक दे दूंगा, आप उधर से देख सकते हो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो आप इस वीडियो को लाइक करें, फर्स्ट टाइम चैनल को देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।